एक कहानी, एक नसीहत।
नमस्कार, Radio Money9 पर आप सुन रहे हैं एक कहानी एक नसीहत। मेरा नाम है अमन गुप्ता। बाजार की ओर जा रहे अभिजीत को रास्ते में उनके पुराने दोस्त रोहित मिल गए। जब बातचीत हुई तो पता चला कि रोहित अब हेल्थ बीमा के एजेंट बन गए हैं। अभिजीत को यह पता चला तो उन्होंने हेल्थ बीमा खरीदने की इच्छा जताई। रोहित ने कहा कि चिंता मत करो, मैं तुम्हें एक फॉर्म भेज देता हूं, बस वो भरकर भेज देना, बाकी मैं खुद देख लूंगा। लेकिन आठ दस पेज का प्रपोजल फॉर्म देखकर अभिजीत ने माथा पकड़ लिया। परेशान अभिजीत ने रोहित को फोन किया। रोहित ने कहा कि तुम परेशान मत हो, बस साइन कर दो, बाकी फॉर्म मैं खुद भर दूंगा। अभिजीत ने भी अपने बीमा एजेंट रोहित के कहने पर फॉर्म पर साइन करके पकड़ा दिया। कुछ समय बाद जब अभिजीत ने हॉस्पिटल में अपने इलाज का खर्च बीमे से भरना चाहा तो हॉस्पिटल वालों ने उनका क्लेम रिजेक्ट कर दिया। दरअसल चार साल पहले अभिजीत हॉस्पिटल में एडमिट हुए थे और उनके बीमा एजेंट ने ये बात उनके फॉर्म में शामिल नहीं की थी। अब इंश्योरेंस कंपनी ने उनका क्लेम नॉन डिस्क्लोजर मानकर खारिज कर दिया। अभिजीत तो अपनी सारी चिंता बीमा एजेंट पर छोड़कर बुरी तरह फंस गए। लेकिन आप ऐसी गलती न करें, इसके लिए एक नसीहत है। बीमा एजेंट के भरोसे यूं ही फॉर्म भर देंगे तो आगे जाकर आपके परिवार के लिए मुसीबत खड़ी हो सकती है। पॉलिसी होल्डर के न रहने पर गलत भरे प्रपोजल फॉर्म के बिना पर क्लेम रिजेक्ट हो जाता है। क्लेम लेते वक्त अगर बीमा कंपनी को स्वास्थ्य से जुड़ी ऐसी कोई बात पता चले जिसका जिक्र प्रपोजल फॉर्म में ना हो, उसे नॉन डिस्क्लोजर माना जाएगा। मतलब कि पॉलिसी खरीदने वाले ने तथ्य नहीं बताए हैं या बीमारी और इलाज को छिपाया है। पॉलिसी की शर्तों में साफ लिखा होता है कि अगर कोई तथ्य छुपाया और बाद में उसका खुलासा किया गया तो क्लेम खारिज कर दिया जाएगा। बीमा कंपनी ग्राहक की पुरानी बीमारियों के अलावा उनकी जीवन शैली और आदतों से जुड़े सवाल भी पूछती है। इन सवालों का हाँ और ना में जवाब लिखा जाता है। इसे आपको पूरी सच्चाई से बताना चाहिए। Personal finance expert Viral Bhatt कहते हैं कि आपको प्रपोजल फॉर्म में हेल्थ कंडीशन तो सच्चाई से बतानी चाहिए। साथ ही इसमें अगर कोई बदलाव आए, जैसे कि कोई जानलेवा बीमारी हो जाए, तो इसकी जानकारी भी बीमा कंपनी को देनी चाहिए। कंपनी को आपके बारे में जानकारी रहनी चाहिए। पुरानी बीमारी या ट्रीटमेंट के बारे में प्रपोजल फॉर्म में जानकारी देने पर कंपनी बीमा देने से मना नहीं करती, बल्कि प्रीमियम की कुछ कॉस्ट बढ़ा देती हैं। जानकारी छुपाकर बीमे को सस्ता करना आगे जाकर आपके लिए महंगा पड़ सकता है। अल्कोहल और धूम्रपान जैसी आदतों को लेकर भी सतर्क रहें। जब बीमा खरीदा तब अल्कोहल और धूम्रपान का सेवन नहीं करते थे, लेकिन आगे जाकर करने लगे तो ऐसी जानकारी बीमा कंपनी को दे देनी चाहिए। अगर पॉलिसी लेने के बाद शराब पीने या धूम्रपान से जुड़ी कोई जानलेवा बीमारी हो जाए जिसमें जान चली जाए, तब भी बीमा कंपनी क्लेम खारिज कर सकती है। तो इंश्योरेंस का प्रपोजल फॉर्म भरते वक्त किसी भी जानकारी को ना छुपाएं। पुरानी बीमारी और इलाज की जानकारी दें, लाइफस्टाइल और आदतों की जानकारी सही भरें। अगर एजेंट से फॉर्म भरने में मदद ले रहे हैं तो फॉर्म खुद से क्रॉस चेक किए बिना जमा ना करें। जितनी सच्चाई से आप प्रपोजल फॉर्म भरेंगे, आपको और आपके परिवार को क्लेम मिलने में उतनी ही आसानी रहेगी।
एक कहानी, एक नसीहत में इतना ही। इसे लिखा है आंचल चौधरी ने। बिज़नेस और Personal Finance से जुड़ी हर खबर के लिए आप Radio Money9 सुनते रहिए और Money9 का मोबाइल ऐप ज़रूर डाउनलोड कर लीजिए। चलता हूँ, अपना ख्याल रखें, नमस्कार।
एक कहानी, एक नसीहत।